इस वड़ी खबर आ रही है जैन साथ हमारे साथ मौझूद है सर क्या बता रहे हैं सूट नमबर तीन निर्मोही अकाड़ा का सूट वो खारिज हो गया है और यह जो यहाँ पर बताये गया है जो अभी क्या इस बारे पर भी टिपड़ी की जा रही है कि जो मुस्लिम पक्ष है वो इसमें नमाज पड़ सकता है या नहीं पड़ सकता है यह एक बड़ा सवाल है यहाँ पर निर्मोही अकाड़े का जो सूट है वो खालिज कर दिया गया है इस बार्ट बाइ लिमिटेशन इसका मतलब क्या हुआ जैन साब और यहां राम लाला विराजमान और सुनी वक्ष बोड़ वो अभी बाकी है और यहां पर बैक्ट यूँ अंजना यह बड़ी खबर है मैं आपको बता दूँ एक और चीज यहां पर आई है आप उसमें लिमिटेशन थे निर्मोही अकाड़े की अगर उसकर जो सूट है उ राम लाला विराजमान वर्सिस सुनी वक्ष बोड़ वो मामला है जो सबसे महत्वपूर्ण है और मालिकाना हक उस जमीन का दोनों में से किसे दिया जाता है इस पर नजर रहेगी निर्मोही अकाड़े का दावा भी खारिज किया गया है और जो अन्य पक्षकार है यह पैसला महत्वपूर्ण है क्योंकि उसमें मालिकाना हक किसे दिया जाए इस पर पैसला आना है तो यह सपश्टा आप रख ले चार की प्लेयर्स पक्षकार इस पूरे मामले में आप मान सकते हैं जो पहला सूथ था उसमें शियाववक्त बोड़ के याचिका खारिच की जैन साब के पास एक इंफोर्मिशन अंदर से आ रही है जैन साब खुद वरिश अदिवक्ता है सर आपने एसाई वाली बात की थी हो क्या है अच्छा मतलब एसाई ने जो अपनी रिपोर्ट दी है वो कमज़ोर एविडेंस नहीं है यह अंदर से खबर आ रही है और एक औ है जो जो एविडेंस दी है उसको वयवट किया है और वो काफी मामी रखते हैं उसको आप रिजेक्ट नहीं कर सकते हैं दूमबर वान नमबर टू रामलला जो है उसको आपने रिपोर्ट डिग्ट मने जिए खिलाफे है अच्छा में ने निकाला जाँ उसकी प्रीडिंग मतलब नहीं है यानि की इद्गा नहीं था वो इद्गा नहीं था तो अंजना देखे एक-एक information आ रही है हम आपको एक-एक information बता रहे हैं तो बीच में थोड़ा से interruptions आने हैं उसके लिए मैं दर्शकों माफी चाहूंगा बाबरी मास्क वेकेंड लेंड पर नहीं तो पर नहीं बनी थी इसका आर्थ निकाला जाए कि कुछ था वहां पर नहीं बनी थी कुछ एसाई के रिपोर्ट को पर्फट करते हैं मतलब जो पिलर वो पिलर बेस तो रामलला यह नहीं कि एसआई की रिपोर्ट कहती थे है आर्गलॉजिकल सर्वे ओफ इंडिया कि कि जो वहाँ पर structure था वो structure जो था वो Islamic नहीं था mosque जो था वो vacant land पर नहीं बना था यानि कि already वहाँ पर कोई structure था जिसके उपर ये बना है यहाँ पर जैन साब एक-एक जानकारी एक-एक information यहाँ पर देते हुए यहाँ पर तथा कदिद मस्जिद बनी थी वहाँ पर पहले मंदिर था यहाँ पर तथा कदिद मस्जिद बनी थी वहाँ पर पहले मंदिर था यह भी इस वत की बड़ी ख़बर आगी है एसाई के pillar वाले facts को उसको भी validate क्या गया है जैन साब यह सब जो चीजे आ रही है यह बता रही है कि मंदिर की तरफ इंगित कर रहा है यह सारी जो चीजे आ रही है जैन साब का यह कहना है यह मंदिर की तरफ इंगित कर रहा है लेकिन यह जो इंफोमेशन अंदर से आ रही है वो एक एक इंफोमेशन हम आपको बता रहे है पड़ी ख़बर इस वक्त की जो आज तक पर आप देख रहे है बाबरी मस्जित फाली जमीन पर नहीं बनी थी आर्केलोजिकल सर्वे ओफ इंडिया ने अपनी रिपोर्ट पे मंदिर की बात कही है और आकेलोजिकल सर्वे ओफ इंडिया के पुरातात्विक सबूतों को हम स्विकार रहे है खाली जमीन पर बाबरी मस्जित नहीं बनी थी A.S.I. ने अपनी जो जानकारिया दी हैं उनको तरजीह देते हुए उनको सुईकारते हुए ये बड़ी खबर इस वक्त की हम आपको आज तक पर बता रहे हैं खुदाई में जो मिला वो इसलामिक धाचा नहीं था ये बात किस तरफ बढ़ रही है ये कंक्लूसिव तरीके से कहने से पहले थोड़ा सा परहेज रखने की जरूरत है लेकिन संकेत साफ है E.S.I. ने मस्जिद का दिक्र नहीं किया है बाबरी मस्जिद खाली जमीन पर नहीं बनी थी निशान आगे की जानकारी निशान निर महुए कराणा के शिबात नहीं माना है निर महुए खाणा के कुछ भीर नहीं माना है नमबर एक बार E.S.I. अब लेकिन आपने तो मांते हैं राम जी के जन्रस्थान है आप वह बता रहा हूं जो इसमें है जो अभी दक अंदर जान खबर आरी मैं वह बता रहा हूं अच्छा अपने बता रहा हूं और मुझे एक और चीज़ बताए कि जो मौस्क बना था वो इसमें बताए गया हो कि मंदिर तोड के मस्जिद बनाए गाई थी यह एक और बड़ी खबर आपको बता रहे हैं यह डिस्प्यूट है ही नहीं कि भगवान श्री राम आयोध्या में पैदा हूए थे यह डिस्प्यूट है ही नहीं यह अराजा दो आका प्रागा देजे़ दाखका प्रागा लेजे़